तो यहां पर देखो कि बहुत सार लोगा मतलग कि इस्टाग्राम पर मेसेज आ था और मेरेको कमेंट में पूछ रहे थे कि रामकरत भाई मेरा यूटूब वीडियो बहुत ज्यादा कोफी राइट क्लेम आ जाता है तो कोफी राइट क्यों आता है और उससे कैसे हटाएंगे और यहां पर हम लोग कोफी राइट क्लेम अगर आ घया है तो क्या हम लोगों को क्या करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा इस तो बीडियो बीडियो बाने वाजिक है क्योंकि इस वॉर्ण ही आप लोगो देखने बादullah मधे ञल्ण वो सारा question का answer मिल जाएगा और जो भी डोट हो सारा डोट आपका clear हो जाएगा तो जैसे कि आप लोगो पता ही होगा कि किसी का भी अगर magic यूज करते हो जैसे कि बड़ा-बड़ा company होता है जैसे बड़ा-बड़ा company का जो song होता है उसका अगर background magic लेते हो उसका song लेते हो उसका कि भी अगर use करते हो जिसका content add continued होता है तो एक वीडियो का copyright claim आ जाता है तो copyright claim आने का मतलब यह है copyright claim का मतलब यह है किसी दूसरे बंदे का वीडियो को copyright claim करना इसके वाज़े समने को copyright claim कैसे हटा है तो copyright claim हटाने के यहापे 2 3 option है जो कि मैं आप लोग को बता देता हूं सबसे पहले यहां पर क्या तो कोफिराट क्लेम हटाने के लिए हम लोग के पास तीन ओप्षन होते हैं जो कि सबसे पहले वीडियो को मीट करना रिफ्लेस करना या फिर वीडियो को डिलेट कर देना ठीक है तो तीन ओप्षन में आप ल लोग वीडियो पर आने कि जितना ज्यादा आनिंग कि 10-20-50 वीडियो जो भी अप्लोड किये हो उसमें अगर आपका ज्यादा कोफिराइट क्लेम वीडियो है तो आप डिलेट कर दीजगा तभी अचा रहेगा नहीं तो आपका यूटीब चैनल मौनटाइज के लिए करोगे क्यों आता है कोफिराइट क्लेम कैसे हटा सकते हैं कोफिराइट क्लेम है तो आपका यूटीब चैनल मौनटाइज होगा या पिर नहीं हो आप लोग भी सिख गयोंगे तो अगर आपका वीडियो पर आने कि आपका समझ लेजिए फोर्टम पार जाम पलकिए 500 वीडियो और आपका वीडियो पर आने कि 10-20-50 वीडियो जो भी अप्लोड किये उसमें से आपका समझ लेजिए कि 99% आपका सिर्फ कोफिलाइट क्लेम आया हुआ है तो उस चैनल को मोनटाइज के लिए अगर आपका यूटीब चैनल मोनटाइज नहीं होगा क्योंकि उसमें आपका वीडियो बना रहे हो उसमें से देखोंगे कि किसी दूसरे बंदे का वीडियो डाउनल करके अपने चैनल पर अप्लोड कर दिया उससरे से अपका कोफिलेट के लिए मागया है तो आपको करना क्या है कि किसी दूसरे का भी कुछ यूज करो नहीं आपको कुछ होना आपको यूटीब चैनल मोनटाइज के लिए अपलाई नहीं कर सकती हो तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ गया होंगे कि कैसे हम लोग रीजिव कॉंटेंट हासा मतलग कोफियाट के लिए में ज्यादा रहता है तो आपको चैनल मोनटाइज के लिए अपला कर लीजेगा